नमस्कार दोस्तों, YouTube के jadi buti gyan चैनल में एक बार फिर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक और नायाब जड़ी बूटी की जानकारी लेकर आए हैं जो प्रकृति की नेमत है, प्रकृति की सौगात है। भले ही हमारे चारों ओर जितने भी पेड़ पौधे हैं वो सब प्रकृति के द्वारा दी गई हमें एक नेमत है, एक सौगात है, जो जड़ी बूटियों के रूप में हम प्रयोग करते हैं। दोस्तों, आज हम जिस जड़ी बूटी के बारे में जानकारी लेकर आए हैं वह जड़ी बूटी है जो केस रोगों की जानी मानी विश्व प्रसिद्ध औषधि है, जिससे आयुर्वेद की हजारों औषधियों का निर्माण किया जाता है और प्राचीन काल से लेकर आज तक हम उन औषधियों का खूब प्रयोग करते रहे हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं अब उस प्रकृति की नायाब देन को, सौगात के बारे में, जिसे मेडनहेयर या गंजनाशनी बूटी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस बूटी को केश रक्षक, केशवर्धक बूटी, हंसपदी, हंसराज, रक्तपदी आदि नामों से भी जाना जाता है। यह जड़ी बूटी जिसे हंसपदी कहते हैं, हंस के पैरों के चिन्ह की भांति पत्रों वाली होती है। इसका पौधा छाया वाले स्थानों यानी कि पहाड़ियों, दीवारों, नालियों की दीवारों, पुराने कुओं, जो पुराने कुएं हैं उनकी घेरियों, दर्जों में पैदा होती है। इसके पौधे छोटे होते हैं जो एक से पाँच से दस इंच लंबी शाखा जैसे होते हैं, जिनके दोनों ओर आमने सामने पत्र होते हैं। पत्रों का आकार हंस के पैरों के समान होता है। पत्र कुछ कड़क व हरे होते हैं। इसके पत्र दंड कुछ लाल काले से रंग के होते हैं, जिन पर धनिये जैसी पत्र लगे होते हैं। पत्र छोटे-छोटे व कटावदार होते हैं और पत्र के अधः पृष्ठ पर जो प्रजनन कोष्ण होते हैं से ही अन्य छुप निकलते रहते हैं। इसके छुप घने होते जाते हैं जो सीधे जमीन से निकलते हैं। यह बूटी हंसपदी अपुष्पी पहाड़ी बूटी होती है, यानी कि इस पर पुष्प नहीं दिखाई देते। इसका प्रयोग रक्तपित्त, नक्शीरी छूटना यानी कि नाक मुंह से रक्त का आना, मलावरोध, सूखी खांसी, गर्मी के रोग, पित्त की विकृतियों, बालों यानी केश रोगों में यानी बालों का कम बढ़ना, बालों का टूटना, बालों का झड़ना, बालों का कमजोर होना, खुश्क होना और बालों में फंगल इन्फेक्शन आदि के होने की समस्या को बहुत अच्छे से लाभ पहुंचाती है। बालों की जो समस्याएं हैं वो इसके प्रयोग से काफ़ी मात्रा में दूर हो जाती हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं इसके गुणों, प्रयोग, मात्रा आदि के बारे में। यह बूटी हंसराज गुणों में मधुर, तिक्त, कसाय रसयुक्त, गुरु, स्निग्ध गुण युक्त तथा शीत प्रकृति की होती है, यानी कि शीतल गुण वाली होती है। यह बूटी कफ पित्त का शमन करने वाली होती है। दोस्तों, अगर इसके स्वरस का आप प्रयोग करते हैं तो 5 से 10 एम एल तक, अगर शुष्क चूर्ण का प्रयोग करते हैं तो 1 से 2 ग्राम तक, तथा अगर पंचांग क्वाथ का प्रयोग करते हैं तो 10 से 20 एम एल तक शारीरिक बल अनुसार प्रकृति को ध्यान में रखते हुए उचित मात्रा, उचित अनुपान के साथ आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, औषधि बूटियों के गुणों की जो खान होती हैं, लेकिन उनकी अपनी प्रकृति व रोगनाशनी शक्ति होती है। अतः देशकाल, वातावरण, बल, प्रकृति आदि का विशेष महत्व होता है। अतः इनका ध्यान भी अवश्य रखा जाना चाहिए। इस प्रकार हंसराज बूटी भी अपने गुणों व प्रभाव के कारण यह भी नायाब बूटी है, प्रकृति की एक सौगात है। चलो दोस्तों, अब बात करते हैं इससे होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में। अगर कफ के कारण का श्वास स्वर भेद की समस्या है तो दोस्तों हंसराज का चूर्ण 10 ग्राम ले लें और 1 लीटर पानी में डालकर पकाकर क्वाथ बना लें, यानी कि जब पानी पकते पकते चौथाई मात्रा में रह जाए, यानी कि 250 ग्राम रह जाए, तो उतार कर ठंडा कर लें और उसमें शहद या मिश्री चूर्ण मिलाकर 20 से 30 एम एल तक की मात्रा में सेवन कराने से बहुत लाभ होता है। अगर रक्तपित्त के कारण, यानी कि शरीर में गर्मी बढ़ने के कारण नाक से, मुंह से या अन्य किसी अंग से रक्त आने लगता है, नक्सीरी छूट जाती है, तो हंसराज चूर्ण 50 ग्राम ले लें, मुलैठी का चूर्ण 25 ग्राम ले लें और छोटी इलायची का जो चूर्ण है वो 5 ग्राम ले लें, गिलोय का चूर्ण 10 ग्राम ले लें तथा मिश्री चूर्ण 50 ग्राम मिलाकर सबको एक साथ मिलाकर किसी शीशी में सुरक्षित रख लें और इस चूर्ण को 5 से 10 ग्राम की मात्रा में मक्खन या मलाई के साथ चाटने से सुबह शाम प्रयोग करने से बहुत लाभ होता है और गर्मी शांत हो जाती है और गर्मी के जो रोग हैं, जो उपद्रव हैं, उनमें भी बहुत लाभ हो जाता है। अगर बालों की समस्या हो गई है, बाल टूटने झड़ने लगे हैं, बेजान हो गए हैं, रूखे व क्रांतिहीन हो गए हैं, तो हंसराज के पत्रों का लेप लगाने या पत्रों का स्वरस बालों की जड़ों में मलने से भी बहुत लाभ होता है। इससे कुछ ही दिनों में बाल काले, घने व रोग रहित हो जाते हैं, बालों की समस्याएं दूर हो जाती हैं और बालों का जो परेशानियां हैं उनका समाधान हो जाता है। दोस्तों, बालों की समस्या में इसके पत्रों के जो रस में सरसों ना या नारियल व तिल का तेल मिलाकर पकाकर तेल सिद्ध कर लें और उस तेल से बालों की जड़ों में मालिश करने से, हल्के हाथ से मसाज करने से धीरे-धीरे बाल काले व घने होते जाते हैं, बालों की जड़ें मजबूत हो जाती हैं, बाल मोटे हो जाते हैं और बालों में क्रांति बढ़ने लगती है। इसे बाल यानी केश रोगों की जानी मानी या विश्व प्रसिद्ध औषधि भी कहा जाता है। अतः इस गुणकारी बूटी का प्रयोग बाल रोगों में बहुत हितकारी है। दोस्तों, बालों में प्राकृतिक तेलों का प्रयोग करें। मुल्तानी मिट्टी से धोकर तेल लगाने से शीघ्र लाभ होता है। दिमागी गर्मी, सिर दर्द, अनिद्रा में भी आराम मिलता है। तो दोस्तों, पेट साफ रखें, पाचन संस्थान का ध्यान रखें और अपने शरीर को दुरुस्त व स्वस्थ रखें। औषधि बूटी का प्रयोग करें और अपने अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें।
आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, जानकारी जो अच्छी लगी है तो कृपया करके वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो में बताई गई औषधि का लाभ उठाइए और अपने स्वास्थ्य की रक्षा कीजिए। दोस्तों, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।